नमस्कार, मैं संदीप कुमार शुक्ला स्वागत करता हूं Sandeep Sir GK में। चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं my dear. और ये जो टॉपिक मैं करा रहा हूं ये करंट अफेयर्स का टॉपिक है और यहां मैंने हिस्ट्री का जो मसाला है वो डाल दिया है। आपको पता है पढ़ने का तरीका यही होता है कि करंट अफेयर्स के एक टॉपिक को इतना डिस्कस कर लो, पुरानी चीजों को भी ऐड करके, ताकि आपका पूरा का पूरा क्या हो जाए, आपका हिस्ट्री और पॉलिटी जो भी एरिया हो कवर हो जाए। अगर कोई करंट अफेयर्स हिस्ट्री से रिलेटेड है तो हिस्ट्री की बातें सीख लो, पॉलिटी से रिलेटेड है तो पॉलिटी की बातें सीख लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। डन। जैसे फॉर एग्जाम्पल इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, आपको बता दें कि 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाएगा। भारत के प्रधानमंत्री ने डिसाइड किया, भारत, भारत सरकार ने डिसाइड किया है जनजातीय गौरव दिवस, है ना, ट्राइबल गौरव दिवस मनाया जाएगा। ठीक है, अब सवाल यह है कि एक तो यह सीख लीजिए कि भाई 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस होगा, इतने में बात खत्म नहीं होगी। पहले आपको जानना होगा कि ये किसने डिसाइड किया है, इसके रीजंस क्या हैं, ये देखिए। और उसके बाद में और जो महत्वपूर्ण जनजातीय हैं, जो महत्वपूर्ण नेता हैं, लीडर हैं, जिनका नाम लिया गया है इस डे को सेलिब्रेट करने के लिए, उनके बारे में भी आपको जानना होगा। स्टार्ट करते हैं। देखिए 15 नवंबर को केंद्रीय सरकार ने, याद रखना स्टेट गवर्नमेंट ने नहीं, ये केंद्र सरकार ने डिसाइड किया है आजादी के 75 साल पूरे होने के जश्न में, जो आजादी है 75 इयर्स है ना कंप्लीट, तो उस उपलक्ष्य में 15 नवंबर को my dear होगा जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाएगा। कब? इसी 15 नवंबर को। आज क्या 12 हो गया है ना, ठीक है। किसने डिसाइड किया है? केंद्रीय मंत्रिमंडल ने, मतलब केंद्र सरकार ने, मतलब पूरे देश में सेलिब्रेट किया जाएगा। क्यों किया जाएगा? आपका महत्वपूर्ण रूप से आजादी के 75 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में, ठीक है। जिन जो बहादुर आदिवासी नेता थे, है ना, जैसे भगवान बिरसा मुंडा हो गए और ढेर सारे नाम है, बताऊंगा आपको मैं, तो उनके, उनका जो योगदान है उसको यहां पर सेलिब्रेट किया जाएगा, उनके योगदान को बताया जाएगा देश के लोगों को, ठीक है। चलिए उसके बाद में सांस्कृतिक विरासत के रूप में अगर देखा जाए तो सांस्कृतिक विरासत के संरक्षण, राष्ट्रीय गौरव, वीरता, आतिथ्य के भारतीय मूल्यों को बढ़ावा देने में आदिवासी के प्रयास, आदिवासियों के प्रयासों को मान्यता देने हेतु, वही बात, बात मैंने बताई कि जो हमारे आदिवासी लीडर्स थे, जो जैसे भगवान बिरसा मुंडा हो गए, सिद्धू कान्हू हो गए, वो जो लीडर्स थे उनके गौरव को यहां पर दिखाया जाएगा, इसी कारण से ये डे सेलिब्रेट किया जाएगा। डन। साथ ही साथ प्रधानमंत्री जी द्वारा रांची में एक आदिवासी स्वतंत्रता सेनानी संग्रहालय का उद्घाटन किया जाएगा। प्रधानमंत्री जी रांची जाएंगे, आदरणीय प्रधानमंत्री जी, और रांची में आदिवासी स्वतंत्रता सेनानी संग्रहालय का उद्घाटन भी किया जाएगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब एक काम करते हैं कि 15 नवंबर के एक और स्पेशल चीज, भाई 15 नवंबर क्यों, 16 नवंबर हो सकता था, 17 हो सकता था, तो 15 नवंबर इस कारण से my dear, क्योंकि आपको मालूम है कि 15 नवंबर को भगवान बिरसा मुंडा की जयंती है।
उनका जन्म दिवस भी है भगवान बिरसा मुंडा का, है ना। और जिन्हें पूरे देश में आदिवासी समुदायों के द्वारा भगवान कहा जाता है, भगवान का दर्जा दिया गया है। जो बिरसा मुंडा जी है उन्हें भगवान का दर्जा दिया गया है और इनका जन्मदिन 15 नवंबर को होता है। इस कारण से 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस सेलिब्रेट किया जाएगा। नहीं तो 16 ही हो सकता था, 17 भी हो सकता था। 15 नवंबर का मेन रीजन, डेट का मेन रीजन ये है। और ये 15 नवंबर जो है ये सेलिब्रेट किया जाएगा जनजातीय गौरव दिवस। जनजातीय गौरव दिवस क्यों? क्योंकि जितने भी हमारे जनजातीय आदिवासी लीडर्स रहे हैं हमारे इतिहास में, उनके जो, उनकी जो कहानियां हैं, उनका जो गौरव है, उसको देश के लोगों को बताया जाए। ठीक है, चलिए तो एक काम करते हैं, सबसे पहले भगवान बिरसा मुंडा के बारे में जानना इंपॉर्टेंट है। भाई क्वेश्चन पूछता है भगवान बिरसा मुंडा से, तो आपको मालूम है कि जो इनका जन्म है my dear 15 नवंबर 1875 को हुआ था। 15 नवंबर 1875 को इनका जन्म हुआ था, इंपॉर्टेंट है। किस जनजाति से थे? जनजाति का नाम था मुंडा जनजाति, मुंडा ट्राइब से थे, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, एक और चीज, भगवान बिरसा मुंडा के बारे में लोग सिर्फ ये जानते हैं कि वो एक क्रांतिकारी थे। एक और एंगल बताता हूं आपको मैं, ये क्रांतिकारी के होने के साथ साथ एक बहुत बड़े समाज सुधारक भी थे। डिस्कस करते हैं, चलिए। तो ये बहुत बड़े सामाजिक सुधारक थे। देखते हैं इनका जो एरिया था, आज का वर्तमान का जो झारखंड बिहार का है, यहां पर इनका एरिया था, यहां पर ये काम करते थे। अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेने से पहले भगवान बिरसा मुंडा की जो पहचान है आपका खूंटी के इलाके में एक समाज सुधारक के रूप में थी। समाज सुधारक के रूप में, सोशल रिफॉर्मर के रूप में कैसी थी? आपको मालूम है कि 1875 में जन्मे बिरसा मुंडा की ख्याति एक समाज सुधारक के रूप में भी है। उन्होंने चेचक बीमारी, कौन सी बीमारी? चेचक। चेचक बीमारी के दौरान साफ सफाई का ख्याल रखने की अपील की, लोगों को अवेयर करते थे। साथ ही साथ उस इलाके में महामारी का प्रकोप कम हो गया। ईसाई मिशनरियों के प्रभाव को कम करने के लिए भगवान बिरसा मुंडा ने बिरसाइत धर्म की शुरुआत भी की थी। क्वेश्चन यूपीएससी ias में एक बार पूछा था कि बिरसाइत धर्म की शुरुआत किसने की थी? भगवान बिरसा मुंडा ने की थी। क्यों की थी? क्योंकि जो ईसाई मिशनरीज, ईसाई अंग्रेज आ चुके थे तो धीरे धीरे ढेर सारे लोगों को ईसाई में कन्वर्ट कर रहे थे। इस चीज को रोकने के लिए उन्होंने बिरसाइत धर्म की शुरुआत की थी। इस दौरान वे जिस गांव में जाते साफ सफाई के बारे में लोगों को जानकारी देते थे, साथ ही साथ बीमारी के बारे में बताते थे और ये धीरे धीरे करते करते लोगों के अंदर इनको एक भगवान मानना जाना शुरू कर दिया। तभी से भगवान बिरसा मुंडा कहलाते हैं। आगे चलते हैं, समाज सुधारक के साथ भगवान बिरसा मुंडा ब्रिटिश सरकार के शोषण को देखते हुए उन्होंने मुंडा समाज को सशस्त्र तरीके से एकजुट करने का प्रयास किया। हथियार उठवाया, अंग्रेजों के खिलाफ उन्होंने हथियार उठाया था भगवान बिरसा मुंडा ने और लोगों को एकत्रित किया। डन, क्लियर है। जो मुंडा विद्रोह है, जो छोटा नागपुर का पठार झारखंड का एरिया है, जहां पर मुंडा विद्रोह स्टार्ट हुआ था, है ना, जिसे मुंडा उल गुलान भी कहा जाता है। क्या बोलते हैं? मुंडा उल गुलान, मुंडा विद्रोह, मुंडा रिवोल्ट या मुंडा उल गुलान भी कहा जाता है। इसकी शुरुआत किसने की थी? इसकी शुरुआत आपके भगवान बिरसा मुंडा ने ही की थी।
नेक्स्ट नाम आता है, महत्वपूर्ण नेता आते हैं, ये सारे नाम डिस्कस हुए, सारे नाम ट्रेंडिंग में है। जब से अनाउंस किया गया है 15 नवंबर को, तब से ये महत्वपूर्ण जो नाम है इनके बारे में जानना इंपॉर्टेंट है। अगला नाम है शहीद वीर नारायण सिंह। शायद हो सकता है आपने इनका नाम ना सुना हो, लेकिन जनजातियों के बहुत बड़े महान शख्सियत रहे हैं। छत्तीसगढ़ में सोना खान का गौरव माना जाता है। 1856 के अकाल के बाद व्यापारियों के अनाज के स्टॉक को लूट लिया और गरीबों में बांट दिया, है ना। और ये आपका छत्तीसगढ़ के पहले स्वतंत्रता सेनानी थे, शहीद हुए थे। और ये कहां से थे वीर नारायण सिंह? ये भी छत्तीसगढ़ के थे, महत्वपूर्ण है। और ये बहुत बड़े ट्राइबल लीडर माने जाते हैं। कब? अठारह सौ सत्तावन के दौरान। याद रखिएगा, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आएगा एग्जाम में। अगला नाम आता है आपका श्री अल्लूरी सीताराम राजू। ये भी नाम, ये जो तीन चार पांच नाम मैं आपको बता रहा हूं ना, ये नाम लगातार ट्रेंडिंग में है अभी ट्विटर में, पता है आपको, गूगल में ये नाम लिए गए हैं। जो जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाएगा तो ये महत्वपूर्ण नाम निकल के आए हैं, इनका नाम मेंशन किया गया है सरकार के द्वारा, इस कारण से नाम इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है। ठीक है, चलिए उसके बाद में श्री अल्लूरी सीताराम राजू, इनका जन्म अठारह सौ सत्तानवे को आंध्र प्रदेश के भीमावरम के पास मोगल्लू नाम के गांव में हुआ था। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आंध्र प्रदेश भीमावरम काफी इतना, ठीक है। इन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ रंपा रिवोल्ट स्टार्ट किया था, रंपा विद्रोह, रंपा रिवोल्ट इन्होंने स्टार्ट किया था, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ठीक है, ये इनकी फोटो है, देख लीजिए, ये फोटो है, भगवान परशुराम जैसे दिखाई दे रहे हैं। अगला नाम आता है आपका रानी गोंडल्यू। ये रानी गोंडल्यू जो है, ये बीच में अगर आपको याद होगा, भारत के प्रधानमंत्री जी ने रानी गोंडल्यू के बारे में एक शब्द इस्तेमाल किया था, अभी आगे लिखा है, बताऊंगा आपको मैं। ठीक है, रानी गोंडल्यू बहुत फेमस है। तो ये नागा समुदाय की थी। कौन, कौन सा समुदाय? नागा, नागा जो नागा हिल्स में रहते हैं, ठीक है। और इन्होंने ब्रिटिश के खिलाफ विद्रोह रिवोल्ट किया था। थर्टीन ईयर की एज में, तेरह साल की उम्र में इन्होंने अपने चचेरे भाई हाइपो जादोनांग के हेराका धार्मिक आंदोलन में शामिल हो गई थी। इंपॉर्टेंट है, डन। और इनका काम क्या था? इनका काम था आपका मणिपुर का क्षेत्र, इन्हें नॉर्थ ईस्ट का गांधी भी कहा जाता है रानी गोंडिलियो को। ठीक है, चलिए महा, जो भारत के प्रधानमंत्री हैं, इन्होंने दो साल पहले इनको राष्ट्र की बेटी कहा था, एक वर्ड इस्तेमाल किया था, और उस टाइम पे लगातार इन पे क्वेश्चन पूछ लिया, ढेर सारे क्वेश्चन के ऊपर पूछा था। याद रखना, करंट अफेयर्स के क्वेश्चन ऐसे ही आते हैं। करंट अफेयर्स का इतना गरीब गरीब क्वेश्चन कभी भी नहीं आएगा कि ये बताओ कि पंद्रह नवंबर को कौन सा डे सेलिब्रेट किया जाएगा। अब वो जमाना बीत चुका है। अब ये जो नाम मेंशन किया गया है सरकार के द्वारा, तीन चार पांच जो इंपॉर्टेंट नाम है, रानी गांडोलियो का है, है ना, या फिर भगवान बिरसा मुंडा का है, सिद्धू कान्हू जी का है, ये नाम इंपॉर्टेंट है, इनके बारे में दो दो चार चार बातें जान लोगे तो अच्छा रहेगा। रानी गंडोली नॉर्थ ईस्ट की जानी मानी भारतीय महिला क्रांतिकारी है। ये थर्टीन ईयर्स की एज में, तेरह साल की उम्र में इनने क्या किया था आपका, आंदोलन में शामिल हो गई थी। नेक्स्ट नाम आता है आपका सिद्धू और कान्हू। सिद्धू और कान्हू मुर्मू, ये भी जनजातियों के बहुत बड़े लीडर रहे हैं। 1855 से संतावन के बीच में इन्होंने जो सन, दोनों संथाल जनजाति के थे, संथाल ट्राइब के थे, इन्होंने बहुत बड़े लेवल पे एक रिवोल्ट किया था अंग्रेजों के खिलाफ, अंग्रेजों के अगेंस्ट। ठीक है, चलिए ये फोटो इनकी तस्वीर आप देखिए, ये है सिद्धू और कान्हू। देखिए तो इस वीडियो में मैंने क्या किया, आपको करंट अफेयर्स ऐसे ही पढ़ना माय डियर, अन्यथा फिर मुश्किल हो जाएगी। पहले तो मैंने आपको यह बताया कि भाई 15 नवंबर को यह डेट अनाउंस किया गया है जनजातीय गौरव दिवस, ठीक है। उसके बाद में भारत सरकार के द्वारा महत्वपूर्ण जो ट्राइबल लीडर्स हैं, दो तीन चार पांच छह लोगों का नाम लिया गया है मंत्रियों के द्वारा, और वो नाम ट्रेंडिंग में है, तो लाजमी सी बात है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। उनमें से एक नाम किसका आता है, एक नाम आता है आपका भगवान बिरसा मुंडा का। तो बिरसा मुंडा जी के बारे में दो चार छह मोस्ट इंपॉर्टेंट बात मैंने आपको बता दिया। अगला नाम आता है किसका, नेक्स्ट अगला नाम आता है आपका किसका, श्री शहीद वीर नारायण सिंह जी का। इनके बारे में दो चार छह मोटी मोटी बातें मैंने बता दी। फिर नेक्स्ट नाम आता है किसका, अल्लूरी सीताराम राजू का, इनके बारे में दो तीन चार मोटी मोटी बातें बता दी। नेक्स्ट नाम आता है रानी गौंडिल्यू का, इनके बारे में चार पांच मोटी बातें बता दी। और नेक्स्ट नाम आता है सिंधु और कान्हू का, इनके बारे में दो चार मोटी मोटी बातें बता दी। तो ये चार पांच इंपॉर्टेंट जो ट्राइबल लीडर्स हैं, महान शख्सियत है, उनके बारे में मैंने आपको बता दिया। और साथ ही साथ पंद्रह जनवरी को जनजातीय गौरव दिवस तो मनाया ही जाएगा, याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।